जानते हैं कि राजनेताओं का अपनी पार्टी को छोड़कर अन्य पार्टी में शामिल होने की प्रवृत्ति होती है। Himachal Pradesh के Congress ने अपने 26 नेताओं को खो दिया। ये नेता पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए। उन्होंने Congress को छोड़ दिया और 12 नवंबर को चुनाव होने से पहले भाजपा में शामिल हो गए। इसमें धर्मपाल ठाकुर खंड, जो प्रदेश Congress कमेटी के पूर्व महासचिव है, सत्तारूढ़ भाजपा में शामिल हो गए। चुनाव 12 नवंबर को होंगे और मतों की गिनती 8 दिसंबर को होगी। नेता Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री Jairam Thakur और भाजपा के राज्य चुनाव के प्रभारी सुधन सिंह की उपस्थिति में पार्टी से जुड़े। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा, Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री Jairam Thakur एक बेहतरीन नेता है। उन्हें विश्वास है कि इन 26 राजनेताओं के साथ भाजपा निश्चित रूप से चुनाव जीतेगी।